स्वयं की फुल फॉर्म है study webs of active learning for young aspiring minds. Study web webs of active learning for young aspiring minds. देखिए एग्जाम में इसका फुल फॉर्म पूछ लेते हैं। एक बार क्वेश्चन इसका आया था ऐसे कि जैसे उन्होंने यहाँ पे फुल फॉर्म दी थी यहाँ पे, तो उन्होंने बीच के दो अक्षर यहाँ पे हटा दिए थे। तो आपको ये फिल करना होता है कि बताइए कि इसमें ये क्या आता है, यानी कि वो आपसे फुल फॉर्म भी पूछ सकते हैं, वो आपको इसमें गैप भी डाल के पूछ सकते हैं कि इसमें क्या आएगा, तो आपको ये फुल फॉर्म इसकी आनी चाहिए। तो देखिए इसका मोटो है क्या है, मोटो क्या है, मोटो इसका है शिक्षित भारत उन्नत भारत। ठीक है, यहाँ पे लिखा भी है शिक्षित भारत उन्नत भारत क्या है, इसका मोटो है। सो स्वयं है क्या, अभी हमने इसका फुल फॉर्म जाना है, अभी हमने इसका मोटो जाना है, लेकिन स्वयं एक्चुअली है क्या, ये फ्री ऑनलाइन एजुकेशन प्लेटफॉर्म है गवर्नमेंट की तरफ से। ये क्या है, फ्री ऑनलाइन एजुकेशन, यानी कि आप घर बैठे फ्री में ऑनलाइन स्टडी कर सकते हैं, वो भी फ्री में। गवर्नमेंट ने एक वेबसाइट बनाई हुई है, इसका एक मोबाइल ऐप भी है, तो जिसे आप डाउनलोड करके फ्री में कोई भी कोर्स कर सकते हैं। तो देखिए स्वयं को हिंदी में भी स्वयं, जैसे हिंदी में होता है ना स्वयं, स्वयं होता है खुद का, तो ये खुद के लिए ही है। आप इसे खुद से यानी कि स्वयं से आप खुद से घर बैठे कोर्स को फ्री में कर सकते हैं। तो देखिए ये किसने लॉन्च किया था, देखिए ये honourable president of India Shri Pranab Mukherjee on ninth July 2017 launch the Swayam platform. अब देखिए यहाँ पे ये है प्रणब मुखर्जी, जो कि अब इस दुनिया में नहीं है। तो 2017 में जब वो राष्ट्रपति थे देश के, तो उन्होंने स्वयं को लॉन्च किया था। तो देखिए साथ में ये प्रकाश जावड़ेकर जी है, जो उस टाइम के M H R D minister थे, यानी कि एच आर डी मिनिस्टर थे। तो लेकिन इस टाइम पे क्या है, इस टाइम में एच आर डी मिनिस्टर कौन है, इस टाइम पे है रमेश पोखरियाल निशंक, लेकिन उस टाइम पे कौन थे, प्रकाश जावड़ेकर। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे देखते हैं कि स्वयं है क्या। अब देखिए Swayam is a programme initiated by government of India and design to achieve the three cardinal principle of education via access, equity and quality. अब देखिए यहाँ पे है क्या, जो स्वयं प्रोग्राम है वो किसने बनाया है, वो बनाया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से डिज़ाइन किया गया है। क्यों कि जो प्रिंसिपल है, जो थ्री कार्डिनल प्रिंसिपल है एजुकेशन पॉलिसी के, जिसमें एक्सेस है, इक्विटी है एंड क्वालिटी है। इनकी घर बैठे बैठे आप खुद से एक्सेस कर सकते हैं, खुद से पढ़ सकते हैं। इक्विटी है तो सब में देखिए इनकी सभी से कर सकते हैं, और क्वालिटी है, क्वालिटी मतलब कि इसमें ऐसा नहीं कि आप ऐसे ही कोर्स करेंगे, आपको इसमें क्या है कि बहुत अच्छे टीचर इसमें आपको पढ़ाते हैं। So the objective of the effort is to the best teaching learning resources to all including the most disadvantage. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि जो इसका एफर्ट लगाया गया है बेस्ट टीचिंग के लिए, यानी कि देखिए इसमें क्या है कि आपको पता है कि जो बहुत सारे डिसएडवांटेज है, क्योंकि देखिए स्टूडेंट कई जगह जा नहीं पाते हैं, रिसोर्स की कमी है, तो उसी को दूर करने के लिए यहाँ पे आपको बेस्ट टीचिंग लर्निंग रिसोर्स यहाँ पे दिया जा रहा है कि ताकि आप घर बैठे एक अच्छे से पढ़ाई कर सकें। Swayam seeks to bridge the digital divide for student who have hitherto remained untouched by digital revolution and have not been able to join the mainstream of knowledge economy. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि जो डिजिटल डिवाइड, डिजिटल डिवाइड क्या है, आप देखिए कि कई जगह पे आजकल क्या है कि बहुत सारी जगह पे स्मार्ट क्लासेस हैं, कई गांव ऐसे हैं जहाँ पे बिजली भी नहीं है, स्मार्ट क्लासेस तो बहुत दूर की बात है। तो डिजिटल डिवाइड का मतलब क्या है कि जिन बच्चों को डिजिटल चीज़ के बारे में पता नहीं है, ऑनलाइन एजुकेशन के बारे में पता नहीं है, उनको भी इसके बारे में बताना, यानी कि डिजिटल डिवाइड है ना, यानी कि एक तरफ वो बच्चे बहुत स्मार्ट तरीके से, एक तरफ गांव के छात्र जहाँ पर कोई सुविधा नहीं है, है ना, तो इनके बीच में क्या है, ये डिवाइड है, ये क्या है, डिजिटल डिवाइड है। तो इसको दूर करने के लिए गवर्नमेंट ने सभी के लिए क्या है कि स्वयं को ओपन किया है। तो इससे आप क्या कर सकते हैं, आसानी से ज्वाइन कर सकते हैं। सो देखिए अब बारी आती है स्वयं को जानने के लिए। अब देखिए स्वयं है क्या, स्वयं एक एजुकेशन पोर्टल है, जैसे आपको मैं बता चुका हूँ कि ये एजुकेशनल पोर्टल है। तो इसे क्रिएट किया था एम एच आर डी ने। आप मेरी बात ध्यान से सुनना, इसको क्रिएट किया था एम एच आर डी ने, यानी कि minister ministry of human resource development and A I C T E, all India council for technical education with the help of Microsoft. यानी कि जब ये पहली बार बनाया गया था 2017 में, तो इसे लॉन्च किया गया था जब 2017 में, तो इसे कितने किसने क्रिएट किया था, एम एच आर डी ने। अब आपका ये क्वेश्चन है कि बताइए कि एम एच आर डी का एट प्रेजेंट टाइम पे क्या नाम है। आपको पता है कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो आई थी 2020 में, उसमें नाम चेंज किया गया है एम एच आर डी का, तो उसका नया नाम क्या है, आप मेरे को कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए, मैं देखता हूँ कि आप कितना एक्टिव हैं। सो देखिए created by M H R D, M H R D और A I C A I C T E ने मिल के ये बनाया था, किसकी हेल्प से, माइक्रोसॉफ्ट की। लेकिन एट प्रेजेंट टाइम पे क्या है, करंट जो स्वयं है वो करंट से Swayam platform is developed by minister of human resource development यानी कि M H R D and N P T E L, national programme on technology enhanced learning, I I T Madras with the help of Google I N C and Persistent System Limited. तो एट प्रेजेंट टाइम पे इन्होंने बनाया, यानी कि जब पहली बार बनाया गया था तो ये बनाया गया था एम एच आर डी और A S I A I C T E ने माइक्रोसॉफ्ट की हेल्प से। लेकिन अभी जो स्वयं प्लेटफॉर्म है वो डेवलप किया गया है M H R D, N P T L और आईआईटी मद्रास और Google and persistent system limited की हेल्प से। तो देखिए ये बहुत टेक्निकल क्वेश्चन है, ये लाइन आपको कहीं नहीं मिलेगी। आप इस लाइन को चेक कर सकते हैं स्वयं की जो ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके, वहाँ पे सेम ऐसा ही दिया हुआ है। तो आपको ये एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछेंगे कि बताइए कि करंट सिस्टम स्वयं प्लेटफॉर्म, अगर करंट पूछें तो आपको यहाँ पे M H R D, N P T L यहाँ पे देना, देना है आपको, आई I T Madras ये आपको देना है यहाँ पे। लेकिन अगर आपको सिंपल पूछ ले, करंट ना पूछे तो आपको यहाँ करना है। तो आपको ये दोनों पता होना चाहिए कि पहले किसने बनाया था, अभी करंट में क्या चल रहा है। ये गारंटी है आपको किसी बुक में लिखा नहीं होगा। अगर आपके पास कोई बुक है, वर्ल्ड बेस्ट बुक है, आप उसमें पढ़ लीजिए, यहाँ पे वहाँ पे भी नहीं होगा ये। तो फीचर क्या है देखिए, यहाँ पे free of cost study portal है, यानी कि बिल्कुल फ्री है, आपको कोई भी पैसे नहीं देने। यहाँ पे आपको सारे कोर्स आपके यहाँ पे फ्री में मिलते हैं। तो कोर्स जो अवेलेबल है वो नाइन्थ क्लास से पोस्ट ग्रेजुएशन तक है, यानी कि नाइन्थ क्लास से लेके पोस्ट ग्रेजुएशन तक, यानी कि स्कूल लेवल से यहाँ पे जो कॉलेज लेवल है उसे कवर किया गया है। बिल्कुल फ्री में कोर्स है, आप कोई भी कोर्स कर सकते हैं घर बैठे बैठे। तो after completion a course, those student who want to take a certificate will be given certificate after taking a few fees. अब देखिए यहाँ पे क्या है, अगर आपको बिल्कुल फ्री में स्टडी करनी है तो आप बिल्कुल फ्री में कर सकते हैं, लेकिन अगर आप कहते हैं कि मेरे को फ्री स्टडी तो करनी है लेकिन साथ में मेरे को सर्टिफिकेट भी चाहिए, तो उसके लिए गवर्नमेंट आपसे क्या करती है, कुछ चार्ज लेती है आपसे। ठीक है, कुछ चार्ज किसका लेती है, वो लेती है सर्टिफिकेट का, जैसे पचास रुपये, सौ रुपये ऐसा करके। अगर आपको सर्टिफिकेट लेना है तो आपको फ़ी पे करना होगा सिर्फ सर्टिफिकेट का। अगर आपको वो नहीं लेना है तो आप क्या करेंगे, पूरा कोर्स फ्री में कर सकते हैं। तो देखिए जो बच्चे, जिन देखिए लड़कियों की शादी हो चुकी है या जो हैंडीकैप है या जो किसी कारण से घर से बाहर नहीं निकल सकते, तो घर बैठे वो अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू कर सकते हैं। इससे आपके पास कोई भी एक्सक्यूज़ नहीं होगा कि मैं पढ़ नहीं पाया या मैं पढ़ नहीं पाई। तो गवर्नमेंट ने आपके लिए बहुत कुछ खोल के रखा है, तो आप उसमें जाइए, उसका बेनिफिट ले सकते हैं। तो अब बारी आती है यहाँ पे कोर्स रिलेटेड टू। अब देखिए कोर्स किन से रिलेटेड है। अब देखिए ये इंजीनियरिंग, साइंस, ह्यूमैनिटीज़ जिसे आर्ट्स कहते हैं, language, commerce, management, library, education, तो ये कोर्स इनसे रिलेटेड है। तो आप ये सभी कोर्स घर बैठे फ्री में कर सकते हैं और अपनी तैयारी अच्छे से कर सकते हैं। देखिए इसके फोर वेज हैं, जैसे चार तरीके हैं इसके स्वयं के। आपको यहाँ पे वीडियो लेक्चर मिलेगा, ऐसा नहीं आपको यहाँ से ओनली स्टडी मटेरियल मिलेगा, आपको यहाँ पे प्रॉपर क्लास मिलेगी जैसे आप किसी स्कूल, यूनिवर्सिटी में, कॉलेज में करते हैं। पूरे वीडियो लेक्चर मिलेंगे। वीडियो लेक्चर ऐसा है कि वो आपको कॉलेज से जैसे देंगे आपको वो, ऐसा नहीं कि कोई भी टीचर आके पढ़ा दे, वेरीफाइड टीचर होते हैं आपको पढ़ाने के लिए। स्टडी मटेरियल आपको मिलेगा यहाँ पे फ्री में। Printed study material after download, अगर देखिए आपका जो स्टडी मटेरियल है वो पीडीएफ की फॉर्म में है, आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद आप उसका प्रिंट निकलवा सकते हैं। तो ऑनलाइन डिस्कशन भी कर सकते हैं। मान लीजिए आपको किसी चीज़ में दिक्कत आए, आपको कुछ चीज़ समझ में ना आए, तो आप ऑनलाइन डिस्कशन कर सकते हैं। वहाँ पे आपको या तो टीचर आंसर दे देंगे, या तो बहुत सारे ऐसे एक्टिव स्टूडेंट होंगे आपको उसका वो सही से आंसर दे देंगे। यानी कि आपका यहाँ पे डाउट सेशन भी हो जाएगा, आपका यहाँ पे वीडियो भी हो जाएगा, आपका यहाँ पे स्टडी मटेरियल भी हो जाएगा, आप उसे प्रिंट भी करवा सकते हैं। यानी कि आपको गवर्नमेंट ने कुछ भी कहने का मौका नहीं छोड़ा, आपके पास कोई एक्सक्यूज़ नहीं है, अब आपको अच्छे से पढ़ना होगा। सो नेक्स्ट है हाउ टू यूज़। आप देखें मैंने ये कितने अच्छे से प्रेजेंटेशन आपके लिए बनाई है, आप इसे अच्छे से करिए। आपको ये ना तो किसी बुक में ऐसा मिलेगा, ना ही किसी वीडियो में मिलेगा, आप चेक कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा, जब आप इसे पढ़ेंगे ना तो आपको बहुत ईजिली समझ में आएगा। सो इसे यूज़ कैसे करते हैं, देखिए सबसे पहले आप go to official website. Official website कौन सी है, W W W dot Swayam dot G O V dot in पे मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड, आप इसका मोबाइल एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर में जाके, वहाँ पे आपको टाइप करना है स्वयं। तो उसे जब करेंगे तो आपको अपनी डिटेल वहाँ पे फिल करनी है, तो आप इसे कर सकते हैं। अगर मोबाइल ऐप नहीं है तो आप इसे ही कर सकते हैं। Register your name and other detail. अब देखिए यहाँ पे आपको अपना नाम और अदर डिटेल्स यहाँ पे देनी है। इसके बाद आप ज्वाइन, इसके बाद आप ज्वाइन कर सकते हैं स्वयं पोर्टल को। तो देखिए अब बारी आती है यहाँ पे, in order to ensure that the best quality content is produced and delivered, nine national coordinator have been appointed there. अब देखें यहाँ पे आपको जो वीडियो लेक्चर मिलते हैं या जो स्टडी मटेरियल मिलता है तो वो आपको कौन प्रोवाइड करवाता है, आपको क्वालिटी कंटेंट कौन देता है, उसके लिए गवर्नमेंट ने नाइन नेशनल कोऑर्डिनेटर्स रखे हुए हैं आपके लिए। तो वो कौन से हैं, पहला देखिए यहाँ पे है A I C T E, All India Council for Technical Education for self paced and international courses. आपको देखिए इंटरनेशनल कोर्सेज के बारे में तो बताएंगे, सेल्फ पेस्ड के बारे में बताएंगे आपको, ठीक है। साथ साथ आपको इस, इसका देखिए आपको साथ साथ इसका फुल फॉर्म याद करना है, ये बहुत ज़रूरी है। और साथ में आपको ये भी देखना है कि किसके लिए है। आपको एग्जाम में मान लीजिए क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि स्वयं में जो फॉर इंजीनियरिंग यानी कि इंजीनियरिंग के लिए यहाँ पे कौन कोऑर्डिनेट करता है, ये कौन उसे पढ़ाता है, तो वह है N P TEL. N P TEL national programme on technology enhanced learning for engineering, engineering के लिए आपको एन पी टेल पढ़ाएंगे।
UGC University Grant Commission for non technical post graduation education. Non technical जैसे आपका ये देखिए जिसमें वो नहीं आती, ठीक है, जिसमें जैसे इंजीनियरिंग वगैरह नहीं आती, जैसे एम ए है, एम कॉम है, एम बी ए है, वो सारी चीज़ें तो यूजीसी के अंडर है, वो यूजीसी आपको प्रोवाइड करवाएगा। नेक्स्ट है CEC, consortium for educational communication for under graduate education. जो अंडर ग्रेजुएट है, इनकी जिनका लेवल है B A, B S C, B com वगैरह। सो इसके बाद है एन सी आर टी, यानी कि national council for educational research and training. ये किसके लिए है? स्कूल एजुकेशन के लिए। आपको पता है कि एन सी आर टी स्कूल के लिए है, एन सी आर टी बुक्स आती हैं ना, इसलिए। N I O S, national institute for open schooling, ये किसके लिए? स्कूल एजुकेशन के लिए, यानी कि स्कूल एजुकेशन के लिए N C R T, N I N I O S जो है वो इनके लिए स्कूल एजुकेशन के लिए है। यानी कि फ़र्क कहाँ पे है, ये ओपन स्कूलिंग के लिए है, ये सिंपल है। IGNOU, Indira Gandhi national open university, out of school students, यानी कि देखिए जो स्टूडेंट स्कूल में नहीं पढ़ते हैं तो वो इग्नू से कर सकते हैं। I I M B, Indian Institute of Management Bangalore for management study, अगर आपको मैनेजमेंट की स्टडी करनी है तो आपको I M B, I M M B के ज़रिए पढ़ाया जाएगा। N I T T T R, national institute of technical teachers training and research, ये क्या है? ये टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम है, यानी कि जो टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम है वो आपको यहाँ पे दिया जाएगा। देखिए एग्जाम में सबसे टफ क्वेश्चन यहाँ पे बन सकता है कि देखिए कि स्वयं के तहत जो टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम है वो किसके ज़रिए प्रोवाइड करवाया जाएगा। आपका ऑप्शन वहाँ पे दिया जाएगा N I T T R, U G C, N C R T. तो ज़्यादा स्टूडेंट 99 क्या करेंगे, यूजीसी पे टिक कर देंगे, उनको पता है कि यूजीसी हमारा सिलेबस निकालता है तो यही होगा। लेकिन यहाँ पे आपका गलत हो जाएगा। यहाँ पे क्या है आपका एन I T T R है यहाँ पे। तो आप बिल्कुल भी एक भी क्वेश्चन गलत मत करिए। अगर आपने वीडियो ये देखा है तो आप इसे फिर से देखिए ताकि आपको अच्छे से समझ में। ये गवर्नमेंट की तरफ से आपको करवाया जा रहा है बिल्कुल फ्री में। ये क्या है? ये डायरेक्ट टू होम है, जो आपका टेलीविज़न है। अब देखिए मोबाइल फ़ोन आजकल सभी के पास है, मान लीजिए मोबाइल फ़ोन किसी के पास नहीं भी है तो हर घर में टेलीविज़न तो है ही है, टीवी तो है ही है। तो वहाँ पे क्या है, आपको डायरेक्ट टू होम यानी कि आपके टीवी पे चैनल्स बनाए गए हैं स्पेशल, जिसमें आप अपना कोर्स कर सकते हैं घर बैठे बैठे। तो देखिए यहाँ पे स्वयं प्रभा है, ये फ्री डीटीएच ऑनलाइन एजुकेशन है। डीटीएच का मतलब होता है डायरेक्ट टू होम, यानी कि जो आपके घर पे लगे एंटीना लगा है, चाहे वो केबल टीवी है या कुछ भी है, इसके लिए बनाया गया है।
तो Swayam Prabha is a group of 34 DTH channel. देखिए इससे पहले जो था, जब नया स्वयं प्रभा पहली बार आया था तब 32 चैनल थे, लेकिन अभी क्या है 34 चैनल है। तो यहाँ पे अपडेट है 34 चैनल का। अगर आपको एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कितने चैनल हैं तो आप 34 पे क्लिक करेंगे। Devoted to telecasting of high quality educational programs on 24/7 basis using G set G sat 15 satellite. अब देखिए स्वयं प्रभा क्या है, ग्रुप है 34 DTH channel का, यानी कि आपके जो टेलीविज़न है वहाँ पे आपको 34 यानी कि 34 चैनल दिए जाएंगे, जिसका ग्रुप बनाया गया है, जिसे नाम दिया है स्वयं प्रभा का, तो जिसके ज़रिए आप अपनी स्टडी कर सकते हैं। तो ये कौन सा सैटेलाइट है, किसके ज़रिए बताया जाता है ये, जी फिफ्टीन सैटेलाइट के ज़रिए। अब देखिए ये जो 34 चैनल है यहाँ पे क्या है, ये 24/7 चलते हैं, यानी कि जहाँ पे ऐसा नहीं कि कुछ टाइमिंग है, यहाँ पे आपको कंटिन्यू लगातार पढ़ाई करवाई जाएगी। आपको यहाँ पे क्या होगा कि एवरी डे, हर रोज़ आपको नया कंटेंट मिलेगा, ठीक है, यहाँ पे लिखा है ना, every day there will be a new content for at least four hours which would be repeated five more times in a day, allowing the student to choose the time their convenience. अब देखिए क्या है कि 34 चैनल का ग्रुप है तो वो 24/7 बेसिस पे चलता है। वहाँ पे क्या है कि आपको रोज़ नया कंटेंट मिलता है 4 घंटे के लिए, यानी कि 4 घंटे आपको नया नई चीज़ पढ़ाई जाती है, लेकिन वो 5 बार रिपीट होती है। जैसे मान लीजिए कुछ स्टूडेंट है वो जॉब करते हैं, कुछ नाइट में शिफ्ट करते हैं, कुछ डे शिफ्ट करते हैं, तो कुछ जॉब करते हैं, तो उनके पास पढ़ने का टाइम नहीं है। लेकिन इससे क्या फ़ायदा है कि मान लीजिए कि आप सुबह 9 बजे काम पे जाते हैं, शाम को 6-7 बजे वापस आते हैं, आपके पास पढ़ने का टाइम नहीं है। तो अगर आप किसी कॉलेज में ज्वाइन करेंगे, कहीं ज्वाइन करेंगे, तो आपको उनके टाइम के अकॉर्डिंग चलना पड़ता है। लेकिन यहाँ पे क्या है कि आप अपने टाइम के अकॉर्डिंग स्टडी कर सकते हैं। यहाँ पे 4 घंटे आपको डेली पढ़ाया जाएगा नया कंटेंट, लेकिन वो दिन में 5 बार रिपीट होगा कि ताकि आप अपनी मर्ज़ी से उसे अपने टाइम के अकॉर्डिंग पढ़ सकें। अब देखिए 24 घंटे हैं, 24 में से 4 गए, 20 घंटे। अब 4 घंटे नया कंटेंट आ गया, बाकी 20 घंटे हैं, ये 5 बार रिपीट होता है कि ताकि आप कोई भी टाइम देख सकें। अगर आपके पास मॉर्निंग टाइम है तो मॉर्निंग देखिए, इवनिंग है तो इवनिंग देखिए, रात को टाइम है रात को देखिए। तो 4 घंटे की जो पढ़ाई है, स्टडी है, वो 5 बार दिन में रिपीट होगी कि ताकि आप अपने टाइम के अकॉर्डिंग देख सकें। ऐसा नहीं होगा कि आपके पास कोई एक्सक्यूज़ नहीं होगा कि मेरे पास टाइम नहीं है, मैं यहाँ नहीं जा सकता, वहाँ नहीं जा सकता या जा सकती। तो यहाँ पे क्या है, आप बिल्कुल फ्री घर बैठे अपने टाइम के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। इसमें सैटेलाइट यूज़ होता है जी फिफ्टीन, जी सेट फिफ्टीन और 34 चैनल है। और देखिए अपलिंक है, channel किससे अपलिंक है? बिजाग। बिजाग मतलब Bhaskaracharya institute for space application and geo informatics. ये कहाँ पे है? ये गांधीनगर गुजरात में है। यानी कि ये किससे अपलिंक है? देखिए ये दो चीज़ें हैं, सैटेलाइट कौन सा है, जी फिफ्टीन सैटेलाइट, और ये अपलिंक किससे है? बिसाग से। ये इसकी फुल फॉर्म याद करना ज़रूरी है। एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, इसे क्वेश्चन आता है, तो आप इसे अच्छे से करिए। अब देखिए यहाँ पे जो हम आपको बता रहे हैं कि आपको फ्री स्टडी करवाई जाती है, ये करवाया जाता है, तो वो कंटेंट प्रोवाइडर है कौन? वो कंटेंट प्रोवाइडर है N P TEL, I I Ts, U G C, C E C, IGNOU, N C R T, N I O S. तो ये क्या है? कंटेंट प्रोवाइडर है, यानी कि जो कुछ आपको पढ़ाया जाएगा उसमें जो भी आपका मटेरियल होगा, जो भी वीडियो लेक्चर होगा, तो ये सब कुछ कौन डिज़ाइन करेगा, ये सब कुछ ये डिसाइड करेंगे ये प्रोवाइडर। अब इनकी फुल फॉर्म देखिए क्या है। इनकी फुल फॉर्म देखिए, एन पी टेल की है national programme technology enhanced learning, I I Ts की है Indian institute of technology, U G C university grant commission, ये आपको पता ही है। सी ई सी मतलब है consortium for educational communication, IGNOU से है Indira Gandhi national open university, N C R T से है national council of educational research and training, N I O S है national institute of open schooling. अगर आप एन आई ओ एस के नोट्स देखेंगे वेबसाइट पे जाके, बहुत बेहतरीन नोट्स होते हैं। तो डायरेक्ट जो क्वेश्चन होते हैं, कई बार यूपीएससी के एग्ज़ाम हो गए, वो हो गया, उससे सभी से इन्हीं से क्वेश्चन यहाँ पे बनते हैं। तो ये है कंटेंट प्रोवाइडर, ये सभी गवर्नमेंट के अंडर हैं, तो ये आपको कंटेंट प्रोवाइड करवाते हैं, आपको क्या पढ़ाना है, कौन सी बुक है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलेंगी और यही आपके हमेशा काम आएंगी। अब देखिए गवर्नमेंट की जो चीज़ें हैं वो वेरीफाइड होती हैं, तो आप उसे कभी भी कर सकते हैं, अपनी सुविधा के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो इन्फ्लिब नेट, इन्फ्लिब नेट मतलब information and library network centre maintain the the web portal. अब देखिए कंटेंट प्रोवाइडर भी आ गया, अपलिंक भी हो गया, अब बारी है जो वेब पोर्टल है, यानी कि जो इसका वेब पोर्टल है, यहाँ पे जो इसकी वेबसाइट बनी हुई है, तो इसे कौन मेंटेन करता है? वो करता है इन्फ्लिब नेट। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए ये नोट्स ऐसे हैं लाइन टू लाइन बने हुए हैं, तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछेंगे। देखिए कि स्वयं प्रभा का जो वेब पोर्टल है वो कौन मेंटेन करता है, वो है इन्फ्लिब नेट। तो नेक्स्ट है the D T H channel shall cover following. अब देखिए जो डी टी एच चैनल है वो क्या क्या चीज़ें कवर करते हैं, पहली बार ये देखिए जो डी टी एच चैनल है, देखिए सबसे पहले हायर एजुकेशन को कवर करेंगे। हायर एजुकेशन का मतलब होता है कि वो एजुकेशन जो आपको स्कूल के बाद मिलती है, जैसे करिकुलम बेस्ड कंटेंट, करिकुलम का मतलब जो आपका सिलेबस है आपको उसके बेस्ड कंटेंट यहाँ पे मिलेगा, फालतू का कुछ नहीं मिलेगा आपको यहाँ पे। जैसे आप पोस्ट ग्रेजुएट हैं या अंडर ग्रेजुएट हैं, यानी कि जब आप एम ए बी ए कर रहे हैं, बी ए कर रहे हैं या कुछ भी आप कर रहे हैं, तो आप अगर आपका सब्जेक्ट है आर्ट्स से related, science, commerce, performing arts, sociology, science and humanities, वैसे आर्ट्स और ह्यूमैनिटीज़ एक ही होता है, engineering, technology, law, medicine, agriculture etcetera. अगर आपका ये फील्ड है, अगर आप इनसे फील्ड से किसी से भी जुड़े हैं और आप इनमें ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं, तो आपका जो सिलेबस है वो इसके ज़रिए कवर हो जाएगा स्वयं प्रभा के ज़रिए। All courses would be certification ready in their detail offering through Swayam, the platform being well for offering MOOC courses. अब देखिए यहाँ पे है कि जो सभी कोर्सेज हैं, जो सभी कोर्सेज हैं वो आपको स्वयं के ज़रिए दिए जाते हैं। यानी कि सिंपल सा मतलब ये समझिए कि देखिए जितने भी ऑनलाइन ये कोर्स है हायर एजुकेशन के, ये आपको स्वयं प्रभा पे मिलेंगे, लेकिन गवर्नमेंट ने दो और चीज़ें लॉन्च की गई हैं, स्वयं और मूक। मान लीजिए आप कहते हैं कि मेरे पास डीटीएच नहीं है या डीटीएच है लेकिन मैं ऑनलाइन पढ़ना चाहता हूँ, तो आप स्वयं के ज़रिए भी पढ़ सकते हैं और आप मूक से कोर्सेज भी कर सकते हैं। यानी कि ये दो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म हैं जहाँ पे आप कर सकते हैं। यानी कि अगर आपके पास स्वयं प्रभा टीवी नहीं देखते तो अगर आप मोबाइल से देखना चाहते हैं तो आप स्वयं पर भी जा, स्वयं पे भी जाके देख सकते हैं और मूक से भी ऑनलाइन कोर्स कर सकते हैं। तो ये इसलिए ऑनलाइन कोर्स बनाए गए हैं। स्वयं प्रभा का मतलब है आपको टीवी के ऊपर देखना है सारे कोर्सेज, स्वयं और मूक का मतलब है कि आपको ऑनलाइन कोर्स यहाँ पे करना है अपने मोबाइल में या लैपटॉप में या कंप्यूटर में, कहीं पे भी। सो नेक्स्ट है यहाँ पे स्कूल एजुकेशन। देखिए हायर एजुकेशन कवर हो गया, अब आ रही है स्कूल एजुकेशन की। ये है नाइन्थ से ट्वेल्थ लेवल। अब देखिए गवर्नमेंट ने जैसा कि अभी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो चेंज की है, जो नई आई है, अभी वो हालांकि लागू नहीं हुई है, तो उसके बाद ये क्राइटेरिया बदलेगा, लेकिन एट प्रेजेंट टाइम पे हम देखते हैं कि जो स्कूल एजुकेशन है वो नाइन्थ से ट्वेल्थ लेवल कैसा है। देखिए यहाँ पे क्या ये पूरा कवर होगा। अगर आप अगर आप नाइन्थ क्लास में हैं से लेकर टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ में हैं तो modules for teacher training as well as teaching and learning aids for children of India to help them understand the subject better and also help them in preparing competitive exam for admission to professional degree program. अब देखिए होता क्या है, जब भी आप स्कूल लेवल में पढ़ते हैं, चाहे आपने टेंथ पास किए चाहे आपने ट्वेल्थ पास किए, आपके सामने दो ऑप्शन आती हैं कि आप अगला कौन सा कोर्स ज्वाइन करो। या तो आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं किसी एडमिशन के लिए, मान लीजिए आपको आई आई I T में जाना है, आपको किसी भी एग्ज़ाम में जाना है, या आपको सेंट्रल, आपको क्या होता है कि वहाँ पे आपको सबसे पहले एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है, तो आपको उसके लिए जैसे कैट का एग्ज़ाम हो गया, सी ई टी का है ना, कॉमन एंट्रेंस टेस्ट हो गया, सी ई टी हो गया, तो इसके लिए आपको एंट्रेंस टेस्ट करना ज़रूरी है एडमिशन पाने के लिए। तो गवर्नमेंट क्या करती है कि आपको नाइन्थ से ट्वेल्थ लेवल अगर आपका है, आपको ट्रेनिंग प्रोग्राम ऐसी करती है, आपको वो ऐसी चीज़ें बताती है कि आपकी ऑटोमेटिकली तैयारी हो जाती है, तो आप कहीं पे भी आसानी से एडमिशन ले सकते हैं। करिकुलम बेस्ड कोर्सेज, अब देखिए करिकुलम बेस्ड कोर्सेज है जैसे that can meet the needs of life long learners of Indian citizen in India and abroad. अब देखिए वो वो बच्चे जो इंडिया में भी है और जो अब्रॉड में भी है, यानी कि इंडिया में नहीं है, वो एनआरआई हैं, बाहर रह के अपनी स्टडी कर रहे हैं फॉरेन कंट्री में, तो वो लाइफ लॉन्ग लर्नर्स हैं, यानी कि वो ज़िंदगी भर कुछ ना कुछ सीखना चाहते हैं। जैसे उनकी एज जितनी मर्जी है लेकिन वो फिर भी स्टडी कर रहे हैं, वो पीएचडी कर रहे हैं, उसके आगे भी स्टडी कर रहे हैं, वो सब कुछ कर रहे हैं, तो उनके लिए भी यहाँ पे कोर्सेज है। हायर एजुकेशन भी है स्कूल लेवल, कॉलेज लेवल पे, यूनिवर्सिटी लेवल पे, स्कूल लेवल भी है, और वो भी लेवल है जो बच्चे कोई पर्टिकुलर कोर्स नहीं करते लेकिन वो ज़िंदगी भर कुछ ना कुछ सीखना चाहते हैं, लर्नर्स है, कोई स्पेशल कोर्स करते हैं, तो इनके लिए भी यहाँ पे कोर्सेज अवेलेबल है। तो assist students class eleventh and twelfth. अब देखिए जो मेनली जो इलेवन ट्वेल्थ के जो स्टूडेंट हैं तो उनको कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर करवाया जाता है। कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम मतलब जैसे कि देखिए आप आगे जाके यूपीएससी की तैयारी करते हैं, एसएससी की तैयारी करते हैं, रेलवे वगैरह कितनी एग्ज़ाम की तैयारी करते हो, साथ में आप एंट्रेंस एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं, तो यहाँ पे आपको उससे भी काफ़ी हेल्प मिल जाती है। जैसे मैंने आपको बताया था ना कि एनसीईआरटी के नोट्स हो गए, एनआईओएस के हो गए, ये नोट्स इतने अच्छे हैं कि आप कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम जो है वो क्रैक कर सकते हैं अच्छे से। तो आपको यहाँ पे फ्री स्टडी मटेरियल मिल रहा है मिल रहा है आपको यहाँ पे आराम से आपको यहाँ पे लेक्चर मिल रहे हैं, तो आप इसे आसानी से कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पे कोई इशू नहीं है, आप इंग्लिश में भी कर सकते हैं, हिंदी में भी कर सकते हैं, ये दोनों कोर्स दोनों मीडियम में अवेलेबल है। अगर आपका मीडियम है इंग्लिश तो इंग्लिश में ज्वाइन कर सकते हैं, हिंदी है तो हिंदी में कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड है। सो नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं कि जो वो लिस्ट है थर्टी फोर चैनल की वो कौन से हैं, यानी कि जो हमने देखा ना अभी जो चैनल है वो थर्टी फोर कौन से हैं। चैनल नंबर वन है, यहाँ पे चैनल का नंबर है, यहाँ पे चैनल के नेम है। सो चैनल नंबर वन है यहाँ पे वगीश, इसका नाम है वगीश। इसे आ, ये किससे रिलेटेड है, C E C U G C U G C से। यहाँ पे ह्यूमैनिटीज़ वन यानी कि ह्यूमैनिटीज़ का लेक्चर आ, आ, आता है यहाँ पे। तो यहाँ पे लैंग्वेज एंड लिटरेचर आपको पढ़ाया जाता है चैनल नंबर वन पे। आपको ये नाम याद करना ज़रूरी है, वगीश नाम है इसका। तो ये सी ई सी और यू जी सी के अंडर है। यहाँ पे ह्यूमैनिटीज़ पढ़ाई जाती है, लैंग्वेज लिटरेचर। दूसरे दूसरे चैनल का नाम है संस्कृति, ये संस्कृति नाम है, ये भी सी ई सी और यू जी सी के अंडर है। उसके बाद इसमें ह्यूमैनिटीज़ टू यानी कि इसमें ह्यूमैनिटीज़ टू करवाई जाती है। ये ह्यूमैनिटीज़ के यानी कि दो यहाँ पे चैनल है। अगर आप ह्यूमैनिटीज़ के स्टूडेंट हैं आपके लिए यहाँ पे दो चैनल हैं, नंबर वन और नंबर टू। एक का नाम है वगीश, एक का नाम है संस्कृति। इस इसमें आपको टू में हिस्ट्री, कल्चर एंड फिलोसफी पढ़ाई जाती है। अगर आप हिस्ट्री के स्टूडेंट हैं तो आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो नेक्स्ट है चैनल नंबर थ्री प्रबोध, जिसका नाम है प्रबोध। ये भी सी ई सी यू जी सी के अंडर है। तो यहाँ पे आपको सोशल साइंस पढ़ाई जाएगी। ये सोशल साइंस वन का है जिसमें सोशल एंड बिहेवियरल साइंस आपको पढ़ाई जाती है। सो नेक्स्ट है चैनल नंबर चार, जिसका नाम है सारस्वत। ये भी सी ई सी यू जी सी के अंडर है। यहाँ पे ये सोशल साइंस टू का लेक्चर है, ये टू का सॉरी चैनल है। तो यहाँ पे आपको education, psychology, home science and इससे रिलेटेड अदर सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं। सो चैनल नंबर पाँच है प्रबंधन, ये भी सी ई सी यू जी सी के अंडर है। ये सोशल साइंस थ्री का है। आप देखिए सोशल साइंस कितनी लंबी है। तो यहाँ पे management, library science, information science and related subject से आपको पढ़ाया जाता है। जिन बच्चों को देखिए यहाँ पे कंटेंट नहीं मिलता ugc net के लिए, वो भी यहाँ से जाके कंटेंट को फाइंड कर सकते हैं। सो नेक्स्ट है channel number six, social science four है, law, legal studies, humanities, human rights and related subject आपको यहाँ पे करवाए जाते हैं। इसका नाम नहीं है, ये सी ई सी यू जी सी के अंडर है। सो नेक्स्ट यहाँ पे चैनल है चैनल नंबर सेवन, इसका नाम है कौटिल्य, जो सी ई सी यू जी सी के अंडर है। यहाँ पे आपको इकोनॉमिक्स, कॉमर्स एंड फाइनेंस पढ़ाया जाएगा। देखिए कौटिल्य है, उन्होंने सबसे पहले अर्थशास्त्र यानी कि इकोनॉमिक्स लिखा था, जिसके में देखिए कॉमर्स है, फाइनेंस सब कुछ आ जाता है। सो नेक्स्ट है चैनल नंबर एट आर्यभट्ट, ये भी सी ई सी यू जी सी के अंडर है। आपको पता है कि ज़ीरो की खोज जो है वो आर्यभट्ट ने की थी, इसलिए यहाँ पे मैथमेटिक्स को जोड़ा गया है, फिजिकल साइंस को जोड़ा गया है, physics, chemistry and related subject से जोड़ा गया है। तो आप ये जान सकते हैं कि अगर आपको पता है ज़ीरो की खोज किसने की थी, आपको एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि बताइए कि जो चैनल नंबर आठ है आर्यभट्ट, उसमें कौन से सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं, तो आपको पता है आर्यभट्ट की जो आर्यभट्ट हैं वो क्यों जाने जाते हैं, उन्होंने ज़ीरो की खोज की थी, यानी कि यानी कि वो मैथमेटिक्स की भी, ये मैथमेटिक्स का चैनल है। सो नेक्स्ट है चैनल नंबर नाइन, ये भी सी ई सी यू जी सी के अंडर है। यहाँ पे life science, botany, zoology, bio science and related subject इससे पढ़ाए जाते हैं। सो नेक्स्ट है चैनल नंबर टेन, ये है दक्ष, इसका नाम है दक्ष, ये सी ई सी यू जी सी के अंडर है। यहाँ पे applied science, allied physical and chemical science and related subject यहाँ पे पढ़ाए जाते हैं। सो नेक्स्ट है चैनल नंबर ग्यारह, तो ये है एन पी टेल के अंदर। ऑलरेडी मैं आपको एन पी टेल की फुल फॉर्म बता चुका हूँ, अगर आपको याद है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं।
Medical engineering and related branches यहाँ पे पढ़ाई जाती हैं। चैनल नंबर ट्वेल्व ये भी एन पी टेल के अंदर है। यहाँ पे civil engineering and related branches यहाँ पे हैं। चैनल नंबर थर्टीन भी एन पी टेल के अंदर है। Computer and I T and related branches या रिलेटेड सब्जेक्ट यहाँ पे आपको पढ़ाए जाते हैं। चैनल नंबर फोर्टीन ये भी एन पी टेल के अंदर है। यहाँ पे electrical, electronics and communication and related branches यहाँ पे आपको पढ़ाई जाती हैं। चैनल नंबर फिफ्टीन ये भी एन पी टेल के अंदर है। Engineering science and related subject हैं यहाँ पे पढ़ाए जाते हैं। चैनल नंबर सिक्सटीन ये भी एन पी टेल के अंदर है। यहाँ पे humanities, management and other branches पढ़ाई जाती हैं। और चैनल नंबर सेवनटीन यहाँ पे ये इग्नू के अंडर है। यहाँ पे सोशल साइंस एंड ह्यूमैनिटीज़ पढ़ाई जाती हैं। तो नेक्स्ट है चैनल नंबर एटीन, यहाँ ये भी इग्नू के अंडर है। यहाँ पे बेसिक एंड अप्लाई साइंस पढ़ाई जाती है। चैनल नंबर नाइनटीन ये इग्नू के अंडर है। यहाँ पे प्रोफेशनल एंड वोकेशनल एजुकेशन पढ़ाई जाती है। चैनल नंबर ट्वेंटी ये भी इग्नू के अंडर है। यहाँ पे state open university and teacher education यहाँ पे आपको दी जाती है। जो आपकी जो स्टेट की ओपन यूनिवर्सिटी है, जो टीचर एजुकेशन है, वो आपको यहाँ पे मिलती है। ये आपके काम का चैनल है, चैनल नंबर ट्वेंटी। तो आपके पास अगर डी टी एच है तो आप लगा के देख सकते हैं। चैनल नंबर ट्वेंटी वन इसका नाम है व्यास, ये सी ई सी के अंडर है। तो चैनल नंबर है ट्वेंटी टू, ये आई I T पाल के अंडर है, यानी कि आई I T का चैनल है। सो नेक्स्ट है चैनल नंबर ट्वेंटी थ्री। आप देखिए कि स्कूल लेवल से जुड़ा हुआ है। इसमें क्लास वन, ठीक है, आपको जैसे आप पहली क्लास के हैं, जो क्लास वन है ये ये पी एम ई विद्या इसका नाम है। चैनल नंबर ट्वेंटी टू ये class two P M E Vidya. देखिए ये ट्वेंटी थ्री से लेकर थर्टी तक, यहाँ पे twenty one, two, three, four, five, six, seven, eight. तो इसका नाम क्या है? पी एम ई विद्या। यानी कि ट्वेंटी थ्री से थर्टी तक जो चैनल है इसका नाम है पी एम ई विद्या। ट्वेंटी वन का नंबर है फर्स्ट और थर्टी का नंबर है एट। उसके बाद है चैनल नंबर थर्टी वन जो क्लास नाइन से है, जैसे P M E Vidya. Channel number thirty two ये class ten P M E Vidya. Channel thirty three ये class eleven P M E Vidya और फोर क्लास ट्वेल्व ई विद्या। यानी कि ट्वेंटी थ्री से थर्टी फोर ये स्कूल लेवल के चैनल हैं। तो आप यहाँ पे नंबर वन को काउंट करेंगे तो यहाँ पे नंबर ट्वेल्व यहाँ पे आ जाएगा। तो ये सबसे ईजी है याद करना है कि ट्वेंटी थ्री से थर्टी फोर ये स्कूल लेवल का चैनल है। अब आपको मैं बताऊंगा, अगर आपके मन में कन्फ्यूज़न है याद रखने के लिए कि जो थर्टी फोर चैनल है वो किससे रिलेटेड है, तो आपको मैं शॉर्टकट में बताता हूँ। तो आप इसका चाहे स्क्रीनशॉट ले लीजिए या आप इसे लिख लीजिए, वो आपकी मर्जी है। तो देखिए यहाँ पे सिंपल सा क्या है, यहाँ पे सिंपल सा देखिए, अगर आप बात करते हैं चैनल नंबर वन से लेकर टेन तक और चैनल नंबर ट्वेंटी वन की, तो ये मैनेज कौन करता है? C E C U G C Delhi.
चैनल जो है वो 11 से लेके 16 यानी कि 11 से 16 और 22 ये मैनेज करता है N P TEL New Delhi. Channel 70 to 20 ये मैनेज करता है इग्नू यानी कि न्यू दिल्ली। चैनल 70, ये दो बार लिखोगे ये बोला, ये इग्नू दिल्ली है। और चैनल 23 से 30 ये करता है, ये प्राइमरी एजुकेशन है। देखिए क्लास वन हो गया ना, क्लास वन से लेके, है ना, तो ये क्या है, ये प्राइमरी एजुकेशन है, एनसीईआरटी दिल्ली के अंडर है। आप देखिए जो भी प्राइमरी एजुकेशन आती है, जो भी स्कूल लेवल आता है, वो हमेशा ही एनसीईआरटी के अंडर आता है। तो आप इसके लिए बिल्कुल भी चिंता मत करिए। उसके बाद thirty one, thirty two, thirty two क्या है, ये सेकेंडरी एजुकेशन है। और thirty three to thirty four है, ये हायर एजुकेशन है, यानी कि क्लास एलेवेंथ और ट्वेल्थ। देखिए टेंथ तक जो सेकेंडरी एजुकेशन है, हायर एजुकेशन आपकी इलेवेंथ से स्टार्ट हो जाती है। सो ये चीज़ें आपके बहुत काम आएंगी। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आपको सबसे ज़्यादा आसान करने में आसान क्या लगेगा यहाँ पे, ट्वेंटी थ्री से थर्टी फोर, थर्टी तक है प्राइमरी, थर्टी वन थर्टी टू है सेकेंडरी एंड थर्टी थ्री थर्टी फोर है यहाँ पे हायर एजुकेशन। सो ये करना है, अगर आप चाहते हैं कि फ्री कोर्स करना है, इसके अलावा कुछ नहीं करना, तो आप मूक में जाके कर सकते हैं। अब देखिए इससे पहले जो मैंने स्वयं स्वयं प्रभा करवाया था, स्वयं जो था लेक्चर वो क्या था, स्वयं में आपको ऑनलाइन प्लेटफॉर्म मिलता है, जैसा मूक भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, आप इसमें फ्री में कोर्स कर सकते हैं। लेकिन जो स्वयं प्रभा था वो क्या था, आपका डीटीएच का कनेक्शन था, यानी कि अगर आपके घर पे टीवी लगा हुआ है तो आप उसमें जाके कर सकते हैं। लेकिन जो मूक है उसे आप ऑनलाइन कर सकते हैं। मूक आप वेबसाइट पे जाएंगे, आपको यहाँ पे सारे कोर्स मिल जाएंगे। तो ये क्या है, क्या ये ऑनलाइन कोर्स है। तो मूक में क्या है कि MOOC affordable and flexible way to learn new skill, advance your career and deliver quality education experience. तो यहाँ पे मूक है क्या, मूक यहाँ पे ऑनलाइन एजुकेशन कोर्स है। आप इसे अपने मोबाइल में, कंप्यूटर में, लैपटॉप में, कहीं पे भी इसे सीख सकते हैं। आजकल मोबाइल सभी के पास होता ही है। तो ये आपको अफोर्डेबल एंड फ्लेक्सिबल वे देता है लर्निंग के लिए। यानी कि अगर आपको नई नई चीज़ें सीखनी है, आपको कोर्स करना है, तो उसके लिए आप मूक का इस्तेमाल करिए। यहाँ पे आपको न्यू स्किल मिलेंगे। तो इसके लिए जो आपका करियर है वो बहुत एडवांस लेवल पे जाएगा और आपको क्वालिटी एजुकेशन एक्सपीरियंस मिलेगा, यानी कि फ्री में आपको सब कुछ बेहतर मिलेगा जो कि आप पैसे खर्च करके नहीं कर पाएंगे। ये सारी जो चीज़ें हैं ये गवर्नमेंट की तरफ से आपको फ्री में दी गई हैं। Thousand of students can take the same course at same time. अब देखिए बहुत सारे हज़ारों स्टूडेंट हैं वो एक ही टाइम पे सेम कोर्स को कर सकते हैं। अब आप देखिए कि मान लीजिए आप किसी स्कूल में पढ़ते हैं, किसी कोचिंग क्लास में पढ़ते हैं या कहीं पे भी पढ़ते हैं, वहाँ पे मैक्सिमम बच्चे फिफ्टीन होंगे, फिफ्टी होंगे या हंड्रेड होंगे। लेकिन ये ऑनलाइन कोर्सेज है, आप हज़ारों बच्चे इंडिया के, थाउजेंड ऑफ स्टूडेंट आप इंडिया के घर बैठे आराम से इसे कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो ये ऑनलाइन कोर्स है। सबसे पहले आपको ये बता दूं।
तो इस ये बहुत सारी लैंग्वेज में है, तो ये डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज में है। जैसे स्वयं प्रभा था ना हमने पढ़ा और स्वयं था, वो इंग्लिश और हिंदी में था, लेकिन ये जो है ये काफ़ी लैंग्वेज में है। सो इसके काफ़ी प्रोवाइडर्स हैं जो कंटेंट प्रोवाइड करवाते हैं। सो सबसे पहले हम जानते हैं कि मूक की हिस्ट्री है क्या। तो देखिए हिस्ट्री ऑफ मूक, यानी कि मूक आया कहाँ से है। The term MOOCs was coined in 2008 by Dave Cormier of University of Prince Edward Island. तो ये सबसे पहले 2008 में आया है डेव कॉर्मियर के द्वारा, जो University of Prince Edward Island में है। In response to a course called connectivism and connective knowledge. अब देखिए इसे पहले क्या कहते थे, तो इसे पहले हम कहते इस देखिए यहाँ पे इन रिस्पॉन्स है, यानी कि इस कोर्स को पहले कहते थे कनेक्टिविज्म एंड कनेक्टिव नॉलेज, यानी कि नॉलेज से कनेक्ट रहना। उसके बाद देखिए इसे सी सी के ज़ीरो एट के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, यानी कि मूक को पहले कनेक्टिविज्म एंड कनेक्टिव नॉलेज कहते थे और इसे सी सी के ज़ीरो एट के नाम से जानते थे। आपके एग्जाम में क्वेश्चन है, बताइए कि ये जो सी सी के ज़ीरो एट है ये किसका पहला नाम है। आपके सामने ऑप्शन रखा जाएगा तो आपको मूक के ऊपर क्लिक करना है। 2012, 2012 became the year of MOOC by the New York Times because Udacity, EDX, Coursera related to university finance this year was for first time. अब देखिए 2012 में मूक को दो हज़ार जो मूक है उसे 2012 का ईयर कहा जाता है, या सिंपल से ये मानिए कि जो 2012 था वो मूक का ईयर था। क्यों? क्योंकि देखिए इसे किसने कहा था? न्यूयॉर्क टाइम्स ने, यानी कि न्यूयॉर्क टाइम ने 2012 को मूक का ईयर कहा है, मूक का साल कहा है। क्योंकि देखिए जो यूनिवर्सिटी है फाइनेंस से रिलेटेड, जैसे उडासिटी है, ई डी एक्स है, कोर्सेरा है, वो पहली बार जुड़े थे इससे मूक से, इसलिए इसे कहा गया। अब देखिए इतनी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ यहाँ से जुड़ रही हैं मूक से, तो इसलिए इन्हें 2012 का ईयर किया कहा गया था। अब देखिए मूक डिफरेंट कैसे है अदर से। देखिए सबसे पहले बात क्या है, यहाँ पे आपको मिलेगा free free of cost online course. जैसे स्वयं में भी फ्री ऑफ कॉस्ट है, स्वयं प्रभा में भी ऑनलाइन कोर्स है। सो इस बार आपको ये जो पूरा कोर्स है ये आपको मूक में फ्री में मिलेगा। You can do any course at time in this. आप देखिए आप कोई भी कोर्स किसी भी टाइम कर सकते हैं, इसका कोई टाइम पीरियड नहीं है। If student want to take a certificate then they will have to pay small fee of certificate. जैसे स्वयं में था सेम, आपको अगर मान लीजिए कोर्स करना है आप फ्री में करिए, लेकिन अगर आपको उसका सर्टिफिकेट चाहिए तो उसके लिए मिनिमम चार्ज जैसे पचास रुपये, सौ रुपये ऐसे करके वो आपको पे करने हैं, आपको उसका सर्टिफिकेट मिल जाएगा। रिजल्ट इन ग्रेडिंग फॉर्म, अब देखिए जो रिजल्ट है वो ग्रेडिंग फॉर्म में होता है, जैसे A A grade, B grade, C grade ऐसे। तो ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं, बताइए कि जो स्वयं स्वयं प्रभा मूक है इसमें जो रिजल्ट आता है वो किस फॉर्म में है, वो ग्रेडिंग फॉर्म में है।
अब इसके फीचर देखिए कौन से हैं, इसके कमाल के फीचर हैं। ये लगभग सेम है जैसे उसके है ना स्वयं के, ये वैसे लगभग सेम है। यहाँ पे डिफरेंस क्या है देखिए, यहाँ पे आपको वीडियो लेक्चर मिलेंगे, आप आसानी से सभी वीडियो लेक्चर देख सकते हैं अपने कोर्स के रिगार्डिंग। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको रीडिंग मटेरियल बुक्स, आपको बुक्स पढ़ने के लिए यहाँ पे मिलेंगी, क्विज एक्टिविटी होगी। मान लीजिए आपने बुक्स पढ़ी, लेक्चर देखा, आपको जानना है कि आपने कितनी तैयारी कर ली है, तो आपको यहाँ पे क्विज करवाए जाएंगे, क्वेश्चन आंसर फॉर्म्स है, तो आप यहाँ पे फॉर्म्स में अपना जो भी आपको चाहिए, आपको डाउट्स हैं यहाँ पे आप क्लियर कर सकते हैं। सेक्शनल टेस्ट हैं, यानी कि हर एक सेक्शन के टेस्ट बने हुए हैं पार्ट टू पार्ट। और फाइनल एग्जामिनेशन, जब मान लीजिए आपने एक साल का कोर्स किया, छः महीने का किया, तीन महीने का किया, जब भी आपके कोर्स की वैलिडिटी है आपने वो किया, उसके बाद आपका फाइनल टेस्ट होगा जिससे आप अपनी तैयारी को जान सकते हैं, तो आप इजीली सर्टिफिकेट भी ले सकते हैं, आप अपने कोर्स को कंप्लीट कर सकते हैं। सो देखिए यहाँ पे बारी आती है कि मूक को कैसे यूज़ करते हैं। अब देखिए मूक आपको यूज़ कैसे करना है। स्टेप वन है, step number one, choose your platform, यानी कि आपको अपना प्लेटफॉर्म चूज़ करना है कि आपका प्लेटफॉर्म कौन सा है, आपको कौन सा कोर्स ज्वाइन करना है। फिर आपको अकाउंट क्रिएट करना है, आपको अपनी डिटेल्स इसमें देनी है, अपना नाम वगैरह, फ़ोन नंबर वगैरह। स्टेप नंबर थ्री है आपको अपना कोर्स सेलेक्ट करना है। देखिए यहाँ पे आपको प्लेटफॉर्म सेलेक्ट करना है, आपको कौन सा प्लेटफॉर्म है, प्लेटफॉर्म अलग होता है, कोर्स अलग होता है। फिर आपको यहाँ पे स्टेप नंबर थ्री पे कोर्स करना है, फिर आपको एनरोल करना है यहाँ पे। उसके बाद देखिए आपको अपना डेट टाइम शेड्यूल यहाँ पे आपको बता दिया जाएगा, आप अपने अकॉर्डिंग उसे सेट कर सकते हैं। और स्टेप नंबर फाइव है यहाँ पे कंप्लीट द कोर्स, ठीक है। आपको स्टेप नंबर पाँच में अपना कोर्स को कंप्लीट करना है। आप इसे डेस्कटॉप के ऊपर कर सकते हैं, लैपटॉप में या स्मार्टफोन में कर सकते हैं ईजिली। स्मार्टफोन सभी के पास है, अगर डेस्कटॉप नहीं है, कुछ नहीं है, स्मार्टफोन तो है ही, आप उसे कोर्स कर फ्री में कर सकते हैं। अब देखिए इसके तीन बेसिक स्टेप हैं, आप इसमें कौन कौन से कोर्स कैसे कर सकते हैं। पहला है ऑडिट कोर्सेज। ऑडिट कोर्सेज कौन से हैं? You can audit a course to learn for your own benefit, यानी कि आप कोई भी कोर्स है वो अपने बेनिफिट के लिए कर सकते हैं। तो आप इसमें अपने बेनिफिट के लिए, यानी कि आपको जो भी चीज़ अपने अकॉर्डिंग सीख रही है सीखनी है। मान लीजिए आप आप कहते हैं कि मेरे को साइंस सीखनी है, तो आप उसके लिए कोई भी कोर्स जो है वो ऑडिट कोर्स कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे आपको क्या होता है कि आप अपनी मर्ज़ी से कर सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं है। आप कहते हैं कि मेरे को ये भी कोर्स करना है, तो यानी कि ऐसा नहीं है जैसे होता है ना कि अगर आप बीए कर रहे हैं तो आपको आगे एमए करना होगा, तो इसमें आप साइंस में भी जा सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी जो आपको सीखना है। सर्टिफिकेट कौन से हैं जिसका आपको सर्टिफिकेट मिलता है, यानी कि the approach involves completing a specific course to receive certificate, यानी कि आपने कोर्स को ज्वाइन किया, वो एक स्पेशल कोर्स है जिसका आपको सर्टिफिकेट मिलेगा। जैसे आप पोस्ट ग्रेजुएशन करते हैं, ग्रेजुएशन करते हैं, आपको उसका सर्टिफिकेट दिया जाता है, वैसा ही आपके आपको मिलेगा। नेक्स्ट है स्पेशलाइजेशन, यानी कि there are specialization available that consist of a series of course, student will receive a special certificate.
अब देखिए यहाँ पे आपको स्पेशल सर्टिफिकेट मिलता है। आप अगर कोई स्पेशल कोर्स करते हैं या आप कोई स्पेशल सीरीज़ करते हैं कोर्स की, तो आपको उसका सर्टिफिकेट दिया जाता है। इनकी जो कोर्स आपके सर्टिफिकेट से अलग हो, यानी कि जो सर्टिफाइड कोर्स होते हैं ना, उससे अलग आप कोई कोर्स करते हैं तो आपको उसका सर्टिफिकेट भी दिया जाता है। सो नेक्स्ट देखिए इंटरनेशनल लेवल की अगर हम बात करें तो कोर्स जो है वो और इंडियन लेवल पे कौन प्रोवाइड करवाता है। अब देखिए अगर बात करें इंटरनेशनल लेवल की तो उडासिटी, ई डी एक्स और कोर्सेरा, यहाँ पे आपको मूक के जो इंटरनेशनल लेवल पे कोर्स मिलेंगे। अगर आप इंडिया में रहते हैं तो इंडियन लेवल के कोर्स आपको स्वयं और एन पी टेल के द्वारा प्रोवाइड करवाए जाते हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछ सकते हैं। उडासिटी, E D X, Coursera international level और स्वयं एन पी टेल क्या है, इंडियन लेवल। स्वयं की फुल फॉर्म क्या है यहाँ पे देखिए, study webs of active learning for young aspiring minds, NPTEL national programme on technology enhanced learning. So next देखिए पोजीशन, देखिए पार्टिसिपेशन पोजीशन क्या है यहाँ पे। नंबर टू पे है भारत, नंबर वन पे है यूएसए। मैंने भारत को ऊपर नंबर, देखिए हमेशा नंबर वन ऊपर आता है, नंबर टू नीचे आता है। मैंने इंडिया को ऊपर रखा है इसलिए क्योंकि हमेशा हमारा इंडिया ऊपर ही रहेगा, हमेशा सबसे आगे रहेगा। सो, यहाँ पे आपका नंबर टू है इंडिया मूक की पार्टिसिपेशन में जो है ट्वेल्व परसेंट, और यूएसए है यहाँ पे नाइनटीन परसेंट, यानी कि मूक में जो नाइनटीन परसेंट है पार्टिसिपेशन वो है यूएसए का और ट्वेल्व परसेंट है यहाँ पे इंडिया का। ये आगे जाके चेंज हो सकता है क्योंकि देखिए जैसे जैसे कोर्सेज बढ़ रहे हैं, जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ रही है, तो आगे जाके ऑलरेडी ये ऑब्वियसली इंक्रीज होगा।